Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज इलेवेंथ क्लास की पाइथन की बुक में हम लोग डिस्कस करें अपने चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि Dictionaries को। फ्रेंड्स, Dictionaries क्या होती है हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। डिक्शनरी के अंदर कौन-कौन से हम लोगों ने टॉपिक्स जो हैं, यानी कि इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स थे ऑलमोस्ट फ्रेंड्स हम लोग सारे देख चुके हैं। जैसे कि डिक्शनरी क्या होती है, डिक्शनरी कैसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, डिक्शनरी में कैसे हम लोग अपने एलिमेंट्स स्टोर करते हैं, कैसे एक पर्टिकुलर एलिमेंट को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं, या डिक्शनरी को कैसे हम लोग जो है चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें हम लोग या बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग अभी तक कवर कर चुके हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ मॉड्यूल हम लोग कह सकते हैं कि कुछ मेथड्स, कुछ Functions जो हैं वो हमारे रह चुके हैं, जो हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं अपने सारे Functions को जो डिक्शनरी के ऊपर एप्लीकेबल होते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग, क्योंकि कुछ ऐसे Functions भी हैं जो हम लोग ऑलरेडी अभी तक जब प्रोग्रामिंग कर रहे थे या हम लोग जब प्रैक्टिकली डिस्कस कर रहे थे तो उनमें हम लोग इन चीजों को देख चुके हैं। फ्रेंड्स सबसे पहला फंक्शन है हमारे पास यहाँ पर लेन फंक्शन। लेन फंक्शन क्या होता है? लेंथ रिटर्न करता है। फ्रेंड्स एक एग्जांपल है मैंने बोर्ड पे बना रखा है, जिसमें फ्रेंड्स मेरे पास एक एस इन्फो है, यानी कि स्टूडेंट की इन्फो है, जिसमें फ्रेंड्स मेरे पास यहाँ पर जो है वो मैंने यहाँ स्टोर कर रखा है एक तो नेम, दूसरा है फ्रेंड्स उसकी एज और एक है फोन नंबर। तो फ्रेंड्स नेम क्या है? नेम इक्वल्स टू नीरज, नीरज हो गया, एज इक्वल्स टू सिक्सटीन हो गया, और यहाँ एक फोन नंबर भी है। टोटल इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, बस मुझे यहाँ ये देखना है इस डिक्शनरी के अंदर हमारे पास टोटल कितने एलिमेंट्स या कितने आइटम्स हैं। तो फ्रेंड्स ये हमें कुछ रिटर्न करेगा। जैसे फ्रेंड्स अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ एस इन्फो, तो ये क्या करेगा, एक नेम दिखाएगा, एज दिखाएगा, फोन नंबर दिखाएगा। लेन ऑफ एस इन्फो करूंगा तो ये क्या रिटर्न कर देगा फ्रेंड्स, थ्री। टोटल कितना आइटम है इसमें, थ्री आइटम्स है। इसी टाइप से फ्रेंड्स एक फंक्शन हमारे पास होगा गेट फंक्शन। गेट फंक्शन क्या करता है फ्रेंड्स, सपोज यही एस इन्फो है, हम लोग जो है इस तरीके से भी ले सकते हैं, जैसे एस इन्फो और ब्रैकेट के अंदर मैं लिखता हूं सपोज नेम, तो ये हमें क्या रिटर्न करता है, नीरज। इसी टाइप से फ्रेंड्स आपके पास एक फंक्शन भी है गेट, यानी कि एक पर्टिकुलर डिक्शनरी के अंदर के एक एलिमेंट को आप लेना चाह रहे हैं, एक पर्टिकुलर आइटम को लेना चाह रहे हैं, आप बस उसका नाम बता दो गेट के अंदर कौन सा आइटम आप लेना चाह रहे हो, कौन सी आपको की लेनी है, आप बस की बता दीजिए, उसकी वैल्यू जो है वो खुद अपने आप आपको रिटर्न करता है। जैसे फ्रेंड्स मैंने लिख रखा है S info dot get of name, तो नेम क्या है फ्रेंड्स इस डिक्शनरी के अंदर, वो अपने पास है यहाँ पर नीरज, तो उसने क्या रिटर्न कर दिया अपन को, नीरज। ये समझ में आया होगा, लेन और गेट बिल्कुल कॉमन है। इसी टाइप से और भी कुछ फंक्शन है फ्रेंड्स, जैसे हम लोग एक और फंक्शन डिस्कस कर लेते हैं। जैसे फ्रेंड्स अपने पास है आइटम्स, ठीक है, तो आइटम्स को हम लोग देखते हैं कुछ एग्जांपल्स के साथ। फ्रेंड्स सबसे पहले एस इन्फो, वही नीरज, वही एज, वही फोन नंबर, वही वापस मैंने एक डिक्शनरी क्रिएट कर दी है। फ्रेंड्स मैं लिखता हूं डेटा इक्वल्स टू एस इन्फो डॉट आइटम्स बस मैंने क्या लिखा है? एस इन्फो डॉट आइटम्स अब फ्रेंड्स इसने किसमें डेटा डाल दिया है? डेटा नाम की वेरिएबल में। अब डेटा को फ्रेंड्स जब मैं प्रिंट करता हूँ तो ये मुझे क्या देता है? डिक्शनरी के आइटम्स कौन कौन से हैं? एक है नेम, एक है अपने पास एज है, एक अपने पास फोन नंबर है। जनरली फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो आपने देखा होगा, आपने कीज देखा था, एक वैल्यूज है, पहले भी देख चुके हैं हम लोग, अभी और देखेंगे वापस से। कीज क्या करता है फ्रेंड्स, इसमें कौन कौन सी की है, जैसे नेम, एज, फोन नंबर, ये हमें रिटर्न करता है। वैल्यूज करते हैं तो क्या रिटर्न करता है फ्रेंड्स, नीरज 16 और जो भी फोन नंबर है वो हमें यहाँ रिटर्न करता। फ्रेंड्स आइटम्स में हमें क्या रिटर्न कर रहा है, सारी की सारी चीजें जो है वो हमें यहाँ रिटर्न कर रहा है। अब फ्रेंड्स सपोज मेरे पास यहाँ पर जो डेटा आ चुका है, ठीक है, मैं इसको एक एक करके लेना चाह रहा हूँ, तो फ्रेंड्स मैं क्या लिख रहा हूँ, फॉर ए इन डेटा, ठीक है, ट्रेवर्स करते हैं फॉर ए इन डेटा और जो भी ए की वैल्यू उसको प्रिंट करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये क्या प्रिंट कर देगा, नेम सॉरी ये क्या प्रिंट कर देगा फ्रेंड्स, नेम नीरज एज 16 और फोन नंबर जो भी अपने पास। इस टाइप से फ्रेंड्स इसका जो है आउटपुट आपके सामने आता है। तो हम क्या कर सकते हैं, कीज देख सकते हैं, वैल्यूज देख सकते हैं, हम लोग पहले भी देख चुके हैं, अभी और हम लोग देखेंगे। एक अपने पास है आइटम्स, तो आप डिक्शनरी के अंदर जो है बहुत सारे मेथड्स अप्लाई कर सकते हैं, उसमें से एक है अपने पास आइटम्स, जो क्या करता है फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर एज अ ट्यूपल जो है वो वैल्यूज रिटर्न कर देता है। आप उसको डायरेक्ट जो है वो प्रिंट करवा के देख सकते हैं, ठीक है। एग्जैक्टली ट्यूपल तो नहीं है बट हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपको जो ब्रैकेट्स दिख रहे हैं वो उसी फॉर्म में है। लेकिन फ्रेंड्स बेसिकली अगर आप देखें तो यहाँ क्या लिखा है, name comma Neeraj age comma sixteen phone number comma, इस टाइप से, ठीक है। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स एक और फंक्शन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, वही है आइटम्स ही है, वही एग्जांपल फिर से एस इन्फो जिसमें नेम है, एज है, फोन नंबर है। इस बार फ्रेंड्स मैंने किया है आइटम्स, डेटा किसमें आ चुका है आपका, डेटा के अंदर। अब फ्रेंड्स बस मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, पहले वाले एग्जाम्पल में केवल ए लिखा था, इस बार मैंने क्या कर दिया, ए और बी दोनों कर दिया। तो ये क्या करेगा फ्रेंड्स, इसको भेजेगा पहले ए के अंदर और उसके बाद इसको भेजेगा वो बी के अंदर, ठीक है। तो ये क्या प्रिंट करेगा, अपन कर रहे हैं ए और बी, तो ये क्या करेगा, नेम नीरज, पहले वाले में क्या था, इस टाइप से ब्रैकेट था, बीच में आपका कॉमा था, ऐसा अभी नहीं है। आप देख सकते हैं पिछला एग्जांपल जो था उसमें सिंगल कोट्स थे आपके पास, कॉमा था, ब्रैकेट्स थे, या आपके पास ऐसा कुछ नहीं। इनकेस अगर आप डेटा लेना चाहते हैं ऐसे भी आप ले सकते हैं। ऐसे ही एज सिक्सटीन फोन नंबर ही आप जैसा लेना चाहें आप उसको वहां स्पेसिफाई कर सकते हैं, बीच में डबल कोट्स के बीच में कॉलन लगा के, या जो भी आप चाहते हैं सेपरेटर, वो भी आप यहाँ पर क्रिएट कर पाएंगे। तो एग्जाम्पल है, समझ में आया होगा आइटम्स का। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ कुछ और देख लेते हैं। एक और एग्जाम्पल है आइटम्स को लेकर के, वही एग्जाम्पल है name, age, phone number. Friends मैं यहाँ लिख रहा हूँ यहाँ पर कीज, कीज करूंगा तो ये मुझे क्या दे देगा, जितनी भी कीज है वो सारी। फ्रेंड्स इसी टाइप से वैल्यूज, तो ये हमें क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा वैल्यूज। ये हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, प्रैक्टिकली भी डिस्कस कर चुके हैं पहले के वीडियो में।
दो टाइम हम लोग इसको, टू टाइम्स हम लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं, एक बार और देख लेते हैं। इसमें टोटल कौन कौन सी कीज है, नेम है, एज है, फोन नंबर है। तो ये रिटर्न क्या करेगा, नेम, एज और फोन नंबर। इसमें कौन कौन सी वैल्यूज हैं, तो फ्रेंड्स एक है नीरज, एक है सिक्सटीन, एक है ये फोन नंबर जो भी है। तो फ्रेंड्स वो वैल्यू ये साथ में रिटर्न कर रहा है। समझ में आया होगा आपको। तीन फंक्शंस देखे हम लोगों ने, एक था आइटम्स, दूसरा अपने पास कौन सा है फ्रेंड्स कीज, और एक कौन सा आपके पास वैल्यूज। इससे पहले हम लोग जो डिस्कस कर चुके थे वो था आपके पास लेन, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले वो अपने पास नेक्स्ट जो है फ्रॉम कीज। कौन सा है, फ्रॉम कीज। अब ये फंक्शन क्या करता है फ्रेंड्स, तो देखिए a equals to dict dot, यानी कि जो फंक्शन था डिक्शनरी, अब ये इसको अपन ने कैसे लिखा है, डिक्शनरी लिख करके क्या लिख दिया, डिक्ट डॉट फ्रॉम कीज। इसमें फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जो है पास किया है one comma two comma three comma four comma five comma. अब ये देखिए आप इस लिस्ट के बाहर, लिस्ट कह सकता हूं क्योंकि हमने इसको क्या बनाया है फ्रेंड्स, यहाँ पर one two three four five को हमने यहाँ पर जो है वो स्क्वायर ब्रैकेट में डाला और कॉमा टेन। तो फ्रेंड्स अगर हम लोग इसको देखें ए को प्रिंट करके, तो फ्रेंड्स ये इसको किस टाइप से प्रिंट करेगा, A colon ten, two colon ten, three colon ten, four colon ten, five colon ten. मतलब ये टेन जो है वो ए के साथ भी एसोसिएट हो रहा है, टू के साथ भी, थ्री के साथ भी, फोर के साथ भी और फाइव के साथ भी। तो आप सभी के साथ एसोसिएट करना चाह रहे हैं, क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स आप यहाँ पर, फ्रॉम कीज। इसी टाइप से हम लोग एक और एग्जांपल देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ लिख दिया मैंने सिक्स सेवन एट। तो फ्रेंड्स ये तीनों के तीनों आपके जो एलिमेंट्स हैं वो एसोसिएट होंगे पहले वन के साथ, टू के साथ, थ्री के साथ, फोर के साथ और फाइव के साथ। तो फ्रेंड्स अगर आप बी को प्रिंट करेंगे क्या करेगा, वन, ठीक है, वन के साथ एसोसिएट हो रहा है, वन कॉलन सिक्स सेवन एट, इसी टाइप से टू कॉलन सिक्स सेवन एट, इसी टाइप से आपके पास three colon six seven eight, four colon six seven eight और फाइव कॉलन सिक्स सेवन एट। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हम यहाँ पर जो है वो अपनी वैल्यूज स्टोर कर सकते हैं, किसमें, फ्रॉम कीज के थ्रू। इसी टाइप से कुछ और एग्जांपल्स है अपने पास यहाँ पर अलग अलग फंक्शंस को, जिसमें फ्रेंड्स एक है अपने पास सेट डिफॉल्ट। सेट डिफॉल्ट क्या करता है फ्रेंड्स, वो अपनी एक वैल्यू को सेट कर देगा, एक वैल्यू अपन डिफॉल्ट कर देंगे और then उसके बाद में आप उसकी वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स इसमें क्या है, the set default method insert a new key value pair only if the key does not already exist. अगर पहले से नहीं बनी आप उसको ऐड कर सकते हैं, और एक बार फ्रेंड्स अगर आपने उस वैल्यू को ऐड कर दी थ्रू सेट डिफॉल्ट फंक्शंस के, तो फ्रेंड्स आप उस उस की की जो वैल्यू उसको अब बाद में आप मॉडिफाई नहीं कर सकते। तो एक एग्जांपल है फ्रेंड्स, मैंने लिख रखा है यहाँ पर मार्क्स, मार्क्स में लिख रखा है हिंदी की वैल्यू है 90, इंग्लिश की है 97, मैथ की है 99, ठीक है। इस टाइप से हमने वैल्यू इसमें डाल दी। अब फ्रेंड्स मैं इसके अंदर एक और वैल्यू डालने वाला हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, मार्क्स डॉट सेट डिफॉल्ट, ठीक है। मार्क्स के अंदर क्या डालना है, सेट डिफॉल्ट करना है। आईटी के नंबर है वो मैंने रख दिए आईटी कॉलन सॉरी कॉमा 94 तो आपने क्या कर दिया? 94 को स्टोर किया। अब फ्रेंड्स अगर मैं मार्क्स को प्रिंट करता हूँ तो हिंदी की वैल्यू 90 है, इंग्लिश की 97, मैथ की 99 जो थी, और आईटी की अपन ने जो अभी डिफॉल्ट कर दी वो क्या है? 94। फ्रेंड्स अगर मैं बाद में अब अपने प्रोग्राम में कभी भी आईटी की वैल्यू चेंज करना चाहता हूँ थ्रू सेट डिफॉल्ट फंक्शन भी, ठीक है, सेट डिफॉल्ट फंक्शंस के थ्रू भी अगर मैं वैल्यू चेंज करना चाहता हूं तो फ्रेंड्स मैंने 94 को क्या कर दिया? 97। लेकिन फ्रेंड्स जब मैंने प्रिंट करके देखा तो वैल्यू अभी भी मुझे क्या मिल रही है? 94 ही मिल रही है। सेट डिफॉल्ट फंक्शन में आपने जो वैल्यू सेट कर दी है वो बाद में आप उसको चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, समझ में आया होगा सेट डिफॉल्ट क्या होता है। आप कोई वैल्यू जो भी है किसी की की वैल्यू वो एक बार आप डिफॉल्ट सेट कर दीजिए, बाद में आप उसको अल्टर नहीं कर सकते। इसी टाइप से फ्रेंड्स एक और एग्जांपल है अपने पास यहाँ पर, वो है अपडेट को लेकर के। अपडेट आप लोग जानते हैं, हम अपनी डिक्शनरी को अपडेट करते हैं। ठीक है, अपडेट का मतलब क्या हो गया, एक तो हो गया डिक्शनरी की एक पर्टिकुलर की की वैल्यू को चेंज करना। ठीक है, इसी टाइप से हम लोग यहाँ कुछ एग्जांपल्स के साथ देख रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ मेरे पास क्या है, एक D1 है, एक D2 है। यहाँ पर मैंने एक की ये बना रखी की और जो भी वैल्यू है एक की वैल्यू ये बना रखी है। एक और मैंने यहाँ पर डिक्शनरी बना रखी है जिसके अंदर टू एलिमेंट्स हैं, एक में नेम अमन, फोन नंबर जो भी, दूसरे में रोल नंबर 23, ईमेल जो भी है इसमें सेट कर रखी है। अब फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ, D1 dot update, D1 dot update, D1 की जो भी वैल्यू है उसको मैं क्या कर रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ। किससे, D2 से। मतलब फ्रेंड्स ये क्या करेगा, D1 के पीछे D2 को क्या कर देगा, वहां पर अपेंड करा देगा, या कह सकते हैं कि पीछे मर्ज कर देगा। दो जो आपके पास अलग अलग Dictionaries हैं उन दोनों को ज्वाइन करने का काम करेगा कौन, अपडेट फंक्शन। अगर फ्रेंड्स अब मैं इस बार D1 को प्रिंट करूंगा, नेम अमन, फोन नंबर, देखिए D2 के अंदर की वैल्यू थी जो यहाँ आपको मिल रही है। तो फ्रेंड्स अपडेट फंक्शन क्या करता है, this method merges key value pairs from the new dictionary into the original dictionary, adding और रिप्लेसिंग एज नीडेड। अगर फ्रेंड्स बाय द वे उसके अंदर भी फोन नंबर होता और इसके अंदर भी फोन नंबर होता तो क्या होता, लास्ट वाला अपडेट कर देता। ठीक है, अगर नहीं है तो उसने क्या कर दिया, उसके अंदर ऐड कर दिया। तो क्या लिखा है, एडिंग और रिप्लेसिंग। समझ में आया होगा आपको अच्छे से। इसी टाइप से कुछ और एग्जांपल्स हम लोग देख लेते हैं, कुछ और फंक्शंस। फ्रेंड्स एक है अपने पास डेल, ठीक है, तो हम लोग जनरली इसको इस, ये कह सकते हैं एक टाइप का कीवर्ड है। ठीक है, तो डेल, डेल फंक्शन नहीं है, क्योंकि फंक्शन अगर होता तो उसके पीछे हम लोग क्या करते हैं, स्मॉल ब्रैकेट्स लगाते हैं। डेल आपके पास सिंपल सा एक टाइप का कीवर्ड है। फ्रेंड्स मैं लिख सकता हूँ D1 जिसमें नेम, फोन नंबर, दो मैंने यहाँ पर जो है की वैल्यूज को असाइन कर रखा है, टू आइटम्स इसके अंदर मेरे पास अभी अवेलेबल है। फ्रेंड्स मैं लिखता हूँ D1, प्रिंट करता हूँ नेम अमन और फोन नंबर जो है वो हमें यहाँ पर डिस्प्ले कर देगा। अब मैं लिखता हूँ del D1 of PNO, तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, इसको जो है इसको यहां से डिलीट कर देगा। डेल क्या कर देगा, इसको डिलीट कर देगा। क्या बच गया, नेम अमन। प्रिंट करके देखा D1 की वैल्यू क्या है, केवल नेम अमन।
ठीक है, इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप लिखते हैं डेल डी वन, चाहे उसके अंदर कितने भी एलिमेंट्स हो, ठीक है, तो इसने क्या कर दिया friends, delete a key from the dictionary del D one of P N O. और अगर आप सिर्फ लिखते हैं डेल डी वन, डिक्शनरी का नाम उससे पहले डेल कर दिया, तो वो क्या कर देगा फ्रेंड्स, आपकी जो पूरी डिक्शनरी है उसको कंप्लीटली क्या कर देगा, वो यहाँ डिलीट कर देगा। एक होता है डिलीट करना, एक होता है फ्रेंड्स क्लियर, एक होता है क्लियर, एक होता है डेल। क्लियर का मतलब क्या होगा हम आगे देखेंगे अभी। क्लियर क्या करता है, उसके जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबको डिलीट कर देगा, ठीक है, लेकिन डिक्शनरी को डिलीट नहीं करेगा। डिक्शनरी अभी भी है वो एम्प्टी हो चुकी होगी। क्लियर में क्या होगा, हमारी जो डिक्शनरी है वो एम्प्टी हो जाएगी, क्लियर कर देंगे, लेकिन डिक्शनरी आपके मेमोरी में जो है अभी अवेलेबल होगी। लेकिन फ्रेंड्स डेल क्या करता है, उस डिक्शनरी को कंप्लीटली डिलीट ही कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा, एलिमेंट्स तो बहुत दूर की बात है। फ्रेंड्स अगर अब मैं यहाँ पर जाके डी वन करता हूँ तो है ही नहीं, इसलिए यहाँ एरर आ जाएगी, ठीक है। इसी टाइप से मैं क्या करता हूँ, एक और एग्जांपल हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जैसे अभी हमने डिस्कस क्या किया, अभी तो केवल डेल किया है, अब हम लोग क्या करने वाले फ्रेंड्स वो है पॉप, उसके बाद पॉप आइटम भी देखेंगे। फ्रेंड्स मैंने क्या कर दिया, पॉप को देखते हैं, डी वन के अंदर लिखा जीरो पे अमन, वन पे तुषार, टू पे स्वाति, थ्री पे गगन। कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ऐसे ही हमने ये की बना दी। अब इसको इंडेक्स नहीं समझे, बेसिकली हम लोग इसको की कह रहे हैं, ठीक है। अब मैंने इंडेक्स ही ऐसा दिया है जो की की तरह, जैसे जीरो पे अमन, वन पे तुषार, टू पे स्वाति, हम लोग हैबिचुअल होते हैं, ठीक है, टपल्स के साथ या फिर लिस्ट के साथ या स्ट्रिंग्स के साथ इंडेक्स कहते हैं। तो बस मैंने भी उस इंडेक्स को फॉलो करते हुए यहाँ पर जो है नाम ही ऐसे दे दिए कीज के। अब फ्रेंड्स मैं लिखता हूँ डी वन, तो डी वन क्या कर देगा, वो जो वैल्यू है उसको प्रिंट कर देगा। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ friends, D one dot pop three. Pop three का मतलब क्या है, जो थर्ड वाला आपके पास है, जो की आपकी की नंबर थ्री है, वो की बस मैंने यहाँ पे पास की, उसने क्या कर दिया, गगन को डिलीट कर दिया, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर कोई ऐसी वैल्यू बता देते हैं या ऐसी कोई की बता देते हैं, ठीक है, ऐसा आपने कोई की बता दिया जो इसमें है ही नहीं, जैसे फ्रेंड्स मैंने जीरो वन टू थ्री लिखा था, हालांकि अभी तो मैंने थ्री को भी डिलीट कर दिया, पॉप कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, अभी वैल्यूज कौन कौन सी, केवल कीज जीरो वन और टू है, थ्री भी नहीं है, फोर भी नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हमें क्या रिटर्न करेगा, एक एरर देगा, बोलेगा ये आइटम है ही नहीं। इन केस फ्रेंड्स आप चाहते हैं कि वो अगर आपने कोई की बताई और वो की उसमें अवेलेबल नहीं हो तो वो क्या रिटर्न करे, हमें एरर नहीं करे, हमें एक मैसेज रिटर्न कर दे कि भाई ये है ही नहीं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, मैंने यहाँ लिख दिया फोर और आगे क्या लिख दिया, नॉट हियर. तो फ्रेंड्स अगर फोर होता तो उसको क्या करता, डिलीट कर देता, और अगर फोर उसमें नहीं है तो क्या रिटर्न कर देगा, नॉट हियर. तो फ्रेंड्स मैंने लिखा है डी वन डॉट पॉप और उसमें फोर करके आगे लिख दिया नॉट हियर. तो फ्रेंड्स इसने क्या रिटर्न कर दिया अपन को, नॉट हियर, यानी कि उसमें ये फोर जो की है वो है ही नहीं।
इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर बाय द वे वो की होती और हमने तो भी नॉट हियर लिखा होता, जैसा मैं आपसे कह रहा था D one pop one not here, अब वन तो है तुषार, तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, इस वाले को एग्जीक्यूट नहीं करेगा, किसको करेगा, इसको तुषार वाला जो है उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, डिलीट कर देगा। अब मैंने फ्रेंड्स डी वन करके प्रिंट किया तो कौन मिल गया, केवल यहाँ पर जीरो पे अमन है, टू पे स्वाति है। इसको तो अपन ने पहले ही डिलीट कर दिया था, ये अभी अभी कर दिया, कौन बच गया, जीरो पे अमन है, टू पे स्वाति है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा पॉप क्या करता है। जनरली आप इसको की देते हैं, उस की को जो क्या करता है वो वहां से डिस्ट्रॉय या डिलीट कर देता है। एक डेल देखा था, डेल ने क्या करा, कंप्लीटली आप उसको पूरा डिलीट कर सकते हैं या उसमें जो आप की बताएंगे उसको डिलीट कर देगा। ऐसे ही पॉप भी है, आप यहाँ पर जो बताएंगे उसको डिलीट कर देगा। इनकेस अगर वो की नहीं है, आप आगे मैसेज डाल सकते हैं, वो मैसेज जनरेट कर देगा। इसी टाइप से फ्रेंड लास्ट है इसी का, मतलब डिलीट के अंदर ही अगर हम लोग चल रहे हैं तो अपने पास है पॉप आइटम और क्लियर को लेकर। पॉप आइटम्स क्या करता है friend, pop item, pop item का मतलब है जब आप इसको देंगे तो ये क्या करेगा, जो लास्ट वाली जो की वैल्यू है, ठीक है, तो हम लोग एक वर्ड देख सकते हैं फ्रेंड्स, लिस्ट, हम लोग या हम लोग एक वर्ड बोल सकते हैं लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है, last in first out. LIFO एक टाइप का मेथड है, लिफो यानी कि जो सबसे लास्ट में आया है, लास्ट में कौन आएगा, इस केस में अगर देखें तो थ्री नंबर आया था, तो लास्ट में जो आएगा वो सबसे पहले डिलीट हो जाएगा, मतलब जो सबसे लास्ट वाला है उसको सबसे पहले डिलीट करेगा जिसका लास्ट वाली की है। ठीक है, तो क्या लिखा है पॉप आइटम में, रिमूव्स द लास्ट की वैल्यू। एग्जाम्पल है फ्रेंड्स, डी वन में लिखा है अमन, नेक्स्ट तुषार, स्वाति, गगन, जो भी लिखा है। फ्रेंड्स मैं कहता हूं यहाँ पर pop item D one dot pop item, तो क्या कर देगा, लास्ट वाले को डिलीट कर देगा। किसको डिलीट किया है, गगन को। ठीक है, समझ में आ गया होगा, लास्ट वाले को डिलीट करता है, लास्ट जो भी की वैल्यूज है उनको। ऐसी फ्रेंड्स क्लियर है, क्लियर क्या कर देगा, उसको क्लियर कर देगा, सारे आइटम्स को डिलीट कर देगा और आपकी जो एम्प्टी डिक्शनरी है वो रखेगा केवल। तो friends removes all items from the dictionary. Friends मैंने वही एग्जांपल फिर से लिया है, जीरो पे अमन, वन पे तुषार, टू पे स्वाति, थर्ड पे गगन। मैंने क्या कर दिया, डी वन डॉट क्लियर, वापस डी वन करके प्रिंट करके देखा तो क्या मिल गया, करली ब्रैकेट्स जो है वो बस मुझे मिल गए, आइटम्स इसमें एक भी नहीं है। तो समझ में आया होगा आपको पॉप आइटम और क्लियर भी। पॉप आइटम क्या करता है, सबसे लास्ट वाले को डिलीट करता है, जबकि क्लियर क्या करता है, बीच में जितने भी आइटम्स है सबको एक साथ डिलीट कर देता है, लेकिन डिक्शनरी अपनी डिलीट नहीं होती है। डेल जो है, डेल वो क्या कर सकता है, अपनी पूरी डिक्शनरी को एज इट इज डिलीट भी कर सकता है या एक पर्टिकुलर आइटम को डिलीट कर सकता है। तो फ्रेंड्स इस टाइप से जो है कुछ मेथड हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, कुछ और मेथड हम लोग देख लेते हैं। एक आता है अपने पास सॉर्टेड। सॉर्टेड का मतलब क्या होता है कि अपने पास जो एक लिस्ट है, या हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर अपने पास जो यहाँ पर जो एक डिक्शनरी है उस डिक्शनरी को हमें सॉर्ट करना है, ठीक है। तो आप जानते हैं फ्रेंड डिक्शनरी में आपको क्या क्या मिलता है, एक तो हमें मिलता है कीज और एक हमें क्या मिलता है बेसिकली वैल्यूज, और दूसरा लास्ट हमें क्या मिलता है यहाँ पर आइटम्स, ठीक है। तो तीन चीजें आप जानते हैं, keys function, values function, item function. Friends मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, जीरो पे, अब देखो मैं क्योंकि सॉर्टेड कर रहा हूँ तो यहाँ पर कीज की जो वैल्यू है वो चेंज करता हूँ। जीरो पे अमन, फोर पे तुषार, सिक्स पे स्वाति, टू पे गगन, फाइव पे योगेश, वन पे विशाल, थ्री पे दिनेश, जो कुछ भी लिख रहे हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पे करता हूँ लिस्ट, एक यहाँ पर एक मैंने वेरिएबल बनाई है L S T equals to sorted of D one. तो याद रखिए ये आपको क्या दिखाएगा, डी वन के मतलब ये इसके डी वन की जो वैल्यू है उसको क्या करेगा, सॉर्टेड करके किसमें डालेगा, लिस्ट में या एल एस टी के अंदर जो वेरिएबल बना रहा हूँ। फ्रेंड्स मैं एक बार डी वन को प्रिंट करता हूँ क्योंकि ये तो इसमें तो कोई इफेक्ट हुआ ही नहीं है, तो ओरिजिनली उसका इफेक्ट नहीं होगा, किसमें होगा उसका इफेक्ट, एल एस टी के अंदर जो वेरिएबल्स आप यहाँ क्रिएट कर रहे हैं। अब एल एस टी में भी क्या जाएगा फ्रेंड्स, तो ये सॉर्टेड क्या हुआ है आपके पास, केवल अगर आप ऑब्जर्व करें तो क्या हुआ है, केवल कीज हुई है, ठीक है। जो कीज है like zero four six two five one three, values नहीं आई है क्या, ये केवल आपके पास कीज आई है, केवल उसने क्या किया है, कीज को यहाँ पे सॉर्ट किया है। अगर फ्रेंड्स आप इन कीज को आप चाहते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में हो जाए, zero one two three four five six नहीं, six five four three two one हो, तो आपको इसके बाद में क्या लिखना होगा, रिवर्स इक्वल्स टू ट्रू। यहाँ आपने जो डी वन लिखा है क्या लिखोगे, डी वन के बाद रिवर्स इक्वल्स टू ट्रू, तो ये क्या कर देगा, उसको उल्टा कर देगा, one two three four five six की जगह क्या कर देगा, six five four three two one, इस टाइप से, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि सॉर्टेड करना है, किसको करना है आपको, कीज को नहीं करना है, किसको करना है, बाय डिफॉल्ट ये कीज को करता है। आप चाहते हैं वैल्यूज को करे तो आपको क्या फंक्शन यूज करना पड़ेगा, डॉट वैल्यूज, यानी डी वन डॉट वैल्यूज को करना है। अगर आप वैल्यूज को चाहते हैं तो, तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सॉर्टेड किया आपने किसमें डाल दिया, वेल नाम की वेरिएबल में। वेल को प्रिंट करो, देखिए फ्रेंड्स अमन, दिनेश, गगन, स्वाति, तुषार, विशाल, योगेश, उसने क्या कर दिया, इन वैल्यूज को सॉर्ट कर दिया, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं फ्रेंड्स ये वैल्यूज को नहीं पूरे आइटम्स को करे, जैसे जीरो पे फिर अमन आ जाए, वन के ऊपर आपके पास जो भी है इसमें लाइक विशाल आ जाए, इस टाइप से, तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मैंने एक वेरिएबल बनाई है सॉर्टेड डेटा नाम से, जिसमें सॉर्टेड में क्या लिख रखा है, डी वन डॉट आइटम्स, ठीक है। अभी हमने देखा था आइटम्स, तो अगर मैं आइटम्स लिखूंगा तो आप देखेंगे जीरो पे अमन, वन पे विशाल, टू पे गगन, थ्री पे दिनेश, फोर पे तुषार, फाइव पे योगेश और सिक्स पे स्वाति। तो ये क्या करेगा, साथ में कीज के बेस पे और साथ में उसकी वैल्यूज भी आपको शो करेगा। क्लियर हो गया होगा, सॉर्टेड आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसी टाइप से हम लोग कुछ और देख लेते हैं, मिन, मैक्स और सम। तो फ्रेंड्स मेरे पास वही एग्जांपल फिर से है, मैं देखना चाहता हूं मिनिमम यानी सबसे छोटी की किसकी है, तो मिन डी वन करूंगा क्या देगा जीरो, मैक्स करूंगा मुझे क्या दिखा देगा, क्योंकि इसके अंदर मैक्सिमम कौन सी वाली है कीज, ये सिक्स वाली है, सिक्स पे आती है जो। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं अगर सम करूंगा तो इन कीज का सम करेगा, यानी zero plus four plus six plus two plus five plus one plus three twenty one, इस टाइप से ये हमें कुछ रिटर्न करता है। तो फ्रेंड्स डिक्शनरी जो है आपको अच्छे से समझ में आई होगी, डिक्शनरी कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे डेटा स्टोर करते हैं, कैसे डेटा चेंज करते हैं, कैसे डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, बहुत सारे फंक्शंस हमने इसके ऊपर अप्लाई कर रखे हैं। इस टाइप से फ्रेंड्स इस चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग अभी तक कवर कर चुके हैं। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आज इस चैप्टर में इतना ही मैं आपको कुछ बताता हूं। इसी टाइप से फ्रेंड्स मिलेंगे एक अगले वीडियो में जिसमें एक नए चैप्टर के साथ मैं आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए thank you, have a nice day.